हेलो एवरीवन, क्वेश्चन में बोला गया है A can do piece of work in ten days. A किसी काम को करने के लिए टेन डेज लेते हैं। आगे बोला गया है A and B can complete it in two one by two days. अगर ए और बी साथ मिलकर काम करते हैं तो वो two one by two days में उस काम को फिनिश कर देते हैं। तो इसको हम जब सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव बाई टू। तो ए और बी अगर साथ मिलकर काम करते हैं तो कितने डेज में फिनिश कर रहे हैं काम को? फाइव बाई टू डेज में। इन दोनों का एलसीएम लेंगे। अब इन दोनों का एलसीएम कैसे लेना है? टेन फाइव बाई टू। ऊपर वालों का हम लेते हैं एलसीएम, एलसीएम ऑफ टेन और फाइव, और नीचे वालों का लेते हैं हम एचसीएफ। तो टेन और फाइव का एलसीएम कितना हो जाएगा? टेन। वन और टू का एचसीएफ कितना हो जाएगा? वन। एचसीएफ मीन्स कोई ऐसा नंबर जो वन को भी डिवाइड करे और टू को भी डिवाइड करे। तो ऐसा कौन सा नंबर है? वन। वन वन को भी डिवाइड करेगा और वन टू को भी डिवाइड करेगा। तो यहाँ से एलसीएम कितना आ गया है? टेन। एफिशिएंसी का फॉर्मूला क्या होता है? वर्क अपॉन में टाइम। टोटल वर्क कितना है हमारा? टेन। और ए को कितने दिन लग रहे हैं काम को फिनिश करने में? टेन। तो यहाँ से एफिशिएंसी ऑफ ए कितनी आ जाएगी? वन। अब ए और बी की कैलकुलेट करते हैं। टोटल वर्क कितना है हमारा? टेन। और एफिशिएंसी कितनी है? फाइव बाय टू। ये टू ऊपर चला जाएगा तो यहाँ से कितनी आ जाएगी एफिशिएंसी ए और बी की? फोर। अब बोला गया है कि अगर बी अकेला काम करे तो टोटल वर्क को कितने दिनों में फिनिश कर देगा। तो यहाँ से सॉल्व करते हैं। अब हमसे बेसिकली किसके बारे में पूछा गया है? टाइम के बारे में पूछा गया है। टाइम का फॉर्मूला क्या होता है? वर्क अपॉन में एफिशिएंसी। वर्क कितना है? टेन। अब हमें बी की एफिशिएंसी का पता नहीं है, बट यहाँ से हम निकाल सकते हैं ए और बी, ए और बी की एफिशिएंसी कितनी आई है? फोर। और ए की कितनी है? वन। तो यहाँ से हम बी की एफिशिएंसी निकाल लेंगे जो कि कितनी आएगी? थ्री। तो यहाँ पे पुट करेंगे तो बी को कितने दिन लगेंगे? टेन बाई थ्री डेज लगेंगे टोटल वर्क को फिनिश करने के लिए।